नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी डिस्कशन है वो है आप जर्मन में एज ए doctor कैसे practice कर सकते हैं, जहां आपने जर्मन में जाकर अपनी एमएस और जहां एमडी करनी है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। हमारी जर्मन से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के ऊपर। मैंने एमबीबीएस में आप कैसे एडमिशन ले सकते हैं जर्मन के अंदर, उसकी भी एक कंप्रहेंसिव इंफॉर्मेशन अपने चैनल के ऊपर डाली हुई है। तो देखिए, डॉक्टर्स के साथ भी फ्रॉड हो रहा है। इतना बड़ा profession, number one profession profession है, उनके साथ भी आ, मतलब कुछ जो गलत कंसल्टेंट हैं उनको उनके साथ फ्रॉड करके उनको गलत कंट्रीज़ में भेज देते हैं। तो अभी मेरे सामने एक ये ऐसा ही स्कैम आया है कुछ डॉक्टर्स का, जिनको जर्मन में उन्होंने एमबीबीएस ऑलरेडी की हुई है, कोई अनदर कंट्री से करके आया है, किसी ने इंडिया से की हुई है, जहाँ व्हाट्सएवर कंट्री से की हुई थी, तो उनको जर्मन के अंदर भेज दिया गया और ये बता दिया गया कि आपका वहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है इजीली हो जाएगा। और बहुत सारे डॉक्टर वहाँ पर सफ़र हुए और उन्होंने अपने बहुत सारी पैसे ख़राब किए, बहुत सारी अपना टाइम वेस्ट किया, इवन उसके बाद भी वो एज ए doctor रजिस्टर्ड नहीं हो पाए। तो उसमें क्या कमी पेश की रही वो सारी आज हमारी ये कंप्रहेंसिव इंफॉर्मेशन रहेगी। तो हर एक वीडियो में मैं बार बार बताता हूँ कि हम ऑलवेज़ कभी भी किसी भी कंट्री में किसी को भी हमने पढ़ने के लिए भेजना है तो हम उसके फैक्ट एंड फिगर, उसकी रूल एंड रेगुलेशन सारा कुछ पहले बता देते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, जिन्होंने जर्मन में जाकर एज ए practice करनी है डॉक्टर या MD/MS करनी है। तो अगर आप किसी भी नॉन यूरोपियन कंट्री के सिटीजन हैं और आपके पास मेडिकल की डिग्री है तो आप वहाँ पर जाकर ये जो भी लाइसेंस है ले सकते हैं, लेकिन उसके अंदर कंडीशंस हैं। कंडीशन सुन लीजिए क्या है, तभी आप एलिजिबल हो पाएंगे वहाँ पर एज ए doctor practice करने के लिए। ये एक एलिजिबिलिटी बनेगी। एलिजिबिलिटी क्या लिखी हुई है, आपके साथ एमबीबीएस की डिग्री होनी चाहिए, एमबीबीएस या एमडी की डिग्री होनी चाहिए, प्लस आपके पास प्रॉपर उसकी इंटर्नशिप आपने की हो, प्लस आपके पास लाइसेंस होना चाहिए उस रिस्पेक्टिव कंट्री का कि आप उस कंट्री के अंदर practice कर सकते हैं। अगर इंडिया में है तो इंडिया का होना चाहिए, अगर आपने यूक्रेन से की हुई है लेकिन जहां आकर अपना एफएमजी टेस्ट नहीं क्लियर कर पाए तो आपके पास यूक्रेन का लाइसेंस होना चाहिए, या रशिया से की हुई लाइसेंस भी होना मैंडेटरी है। अगर आपके पास इंटर्नशिप प्लस लाइसेंस नहीं है तो then आप हंड्रेड परसेंट एलिजिबल नहीं है वहाँ पर एज ए doctor practice करने के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाएंगे। इसी तरीके से हमारे बहुत सारे डॉक्टर्स के साथ ये बड़ा स्कैम हुआ है, डॉक्टर वहाँ पर सफ़र हैं। और ये देखिए पेरेंट्स ने कितने पैसे लगाकर उनको जर्मन के अंदर भेजा होगा।
तो जर्मन की सैलरी स्लैब्स के बारे में भी बताऊंगा कि डॉक्टर्स को आज की डेट में 2020 में सैलरीज क्या मिलती हैं। हर एक चीज़ को मैं टच करूंगा इस वीडियो में। तो अगर आप भी एक अच्छे डॉक्टर हैं जहाँ आप ऑलरेडी इस स्कैम से सफ़र हैं, तो मेरी हर एक बच्चे से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे कमेंट्स के अंदर उस कंसल्टेंट का नाम ज़रूर लिखें, ताकि अनदर जो इनोसेंट डॉक्टर या इनोसेंट पेरेंट्स हैं वो इस टाइप की जो प्रॉब्लम से सफ़र ना हो पाएँ। क्योंकि डॉक्टर बनना it is not so easy, छः छः साल सात सात साल लगते हैं और बहुत सारी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है, और उसके बाद उनके साथ फ्रॉड फ्रॉड हो जाए तो वो उनको कैसा फील होता है। तो आप स्टेप वाइज बताएंगे। देखिए, जर्मन में जाना है तो language is the main hurdle. Without language you could not do anything in German, specially in medical profession. तो उनकी रिक्वायरमेंट है, उनके सिक्स लेवल होते हैं, लेकिन आपके पास पांच लेवल तक की लैंग्वेज होना मैंडेटरी है, तभी आप उनके जो टेस्ट है FSP जहाँ जिसको हम KP Kurs कहते हैं, ये टेस्ट तभी आप उन टेस्ट में बैठ पाएंगे। तो लेवल कौन कौन से, A one, A two, B one, B two और C one, at least C one तक आपके पास ये सारी चीज़ें होनी चाहिए अगर आपने FSP एग्ज़ाम के अंदर बैठना है, जिसको हम मेडिकल जर्मन टेस्ट कहते हैं। तो अभी इसको आप इंडिया से, मैं बार बार ये भी रिकमेंड करूँगा कि आप लैंग्वेज का है जो इंडिया से करके जाएं एटलीस्ट बी टू लेवल तक। अगर बी वन भी कर लेते हैं तब भी आप अनदर जो टू लेवल रह जाते हैं बी टू या सी वन, वो जाकर जर्मन में भी कर सकते हैं। लेकिन मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूँगा कि अगर आपने ये रिस्क लेना है, वहाँ पर जाकर प्रैक्टिस करनी है, तो एटलीस्ट आप अपनी जो लैंग्वेज है इंडिया के अंदर सीख के जाएं एटलीस्ट we one level तक की। तो सी ए वन से लेकर बी टू तक के लिए आप ये लेकर चलिए, अमूमन नाइन मंथ से लेकर ट्वेल्व मंथ लग जाते हैं अगर आप सीरियसली जर्मन में जाकर एज ए डॉक्टर प्रैक्टिस करना चाहते हैं। तो जैसे कोई यूएसए में यूएसएमएलई की तैयारी करता है, तो यूके में पी लैब की तैयारी करता है, तो उसमें भी काफ़ी हार्ड कंपटीशन रहता है। लेकिन कंपेरेटिवली उन कंट्री से मैं कहूँगा कि यहाँ का कंपटीशन इतना हार्ड नहीं है जितनी हार्ड उनकी लैंग्वेज है। वो language is the main hurdle. Another जो टेस्ट है वो इतने हार्ड नहीं है, वो बंदा कर लेता है, क्योंकि अनदर टेस्ट में आपसे रिलेटेड ही ये क्वेश्चंस पूछते हैं, तो वो बंदा चाहे वो मेडिकल टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड हो, चाहे वो जर्मन लैंग्वेज का हो, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं सारे, तो वो बच्चे अमूमन कर लेते हैं। तो हमारा भी अपना फुल फ्लेज सेंटर है Jalandhar के अंदर, जो कि एटलीस्ट ए वन से लेकर we one की जर्मन लैंग्वेज क्लासेस प्रोवाइड करता है। इवन हम आपको ऑनलाइन फैकल्टी भी प्रोवाइड कर सकते हैं अगर आपने जर्मन लैंग्वेज सीखनी है। अभी ये तो हो गया लैंग्वेज का। लैंग्वेज के बाद अभी क्वेश्चन ये आता है कि सर लैंग्वेज तो मैंने कर ली बी वन तक या बी टू तक भी कर ली है, तो अभी नेक्स्ट में अपना वीज़ा जर्मन जर्मन जाने के लिए वीज़ा चाहिए, तो मैं वीज़ा कौन सी कैटेगरी का अप्लाई करूं, तो वहाँ से कौन से डॉक्यूमेंट आएंगे, क्योंकि मैंने तो जाकर वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है, उसके लिए एग्ज़ाम देने पड़ेंगे, कोई जॉब ऑफर कैसे भेजेगा। उनके लिए ऐसे है कि मेरे पास वहाँ की बहुत सारी एजेंसीज़ हैं जो कि डॉक्टर को प्लेसमेंट प्रोवाइड करती हैं, जो कि गवर्नमेंट, जो जर्मन गवर्नमेंट है उनको फंडिंग भी प्रोवाइड करती हैं, जो डॉक्टर्स के डॉक्टर्स और मेडिकल प्रोफेशन को प्लेसमेंट प्रोवाइड करती हैं जर्मन के अंदर, क्योंकि जर्मन के अंदर मेडिकल प्रोफेशन की बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो वो जो एजेंसीज़ हैं उन्होंने हमारे भी सारे के सारे सेटअप को देखा, मेरी बहुत सारी वीडियोस को देखा, उनको ये पता चल गया कि Crown Immigration it is a very trustworthy company है, इसके पास बहुत अच्छा नॉलेज है Germany से रिलेटेड। तो उन्होंने हमें अप्रोच किया वहाँ की चार पांच एजेंसीज़ ने। मैंने चार पांच एजेंसीज़ की सबकी कंपेरेटिवली उनके सब के सब प्रपोजल देखी। प्रपोजल देखने के बाद फिर मुझे सारे के सारे सिस्टम को समझ लग गया। उनमें से फिर हमने शॉर्ट लिस्टेड किए कि इनमें कौन सी एजेंसी के साथ काम किया जाए। तो वो भी हमारे पास हैं पैनल के ऊपर, Crown Immigration के पैनल के ऊपर। तो वो क्या करते हैं कि जब आप बी टू कर लेते हैं या बी वन कर लेते हैं तो हम आपके सारे जो भी डॉक्यूमेंट होते हैं एजुकेशन के साथ में बी वन या बी टू है वो रिस्पेक्टिव वहाँ की जो प्लेसमेंट एजेंसीज है उनको भेज देते हैं। They are conducting a interview with the hospitals, कोई भी जो एक्स वाई जेड हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर। तो हॉस्पिटल में डिस्कशन होने के बाद जब उनकी इंटरव्यू हो जाती है, they are sending a conditional offer letter doctor का कि सब्जेक्ट टू प्रोवाइडिंग मी ये ये जो भी FSP एग्ज़ाम या KP एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद हम इसको ये जॉब दे देंगे और इतनी सैलरी उसमें ऑफ़र करेंगे। तो वो लगा के यहाँ से नेशनल डी वीज़ा अप्लाई करना पड़ता है और डी वीज़ा लेने के बाद फिर आप वहाँ चले जाते हैं, साथ में अपना सी वन करिए या बी टू करिए और साथ में वो सारे के सारे आपने एग्ज़ाम देने हैं। अभी क्वेश्चंस क्या आता है वहाँ जाने के बाद, तो वहाँ पे क्या सिस्टम है जर्मन के अंदर, उनकी जो टोटल जो States हैं जर्मन की वो सोलह हैं। हर एक स्टेट का रजिस्ट्रेशन का सिस्टम डिफरेंट टाइप का है, अपना अपना उन्होंने रखा हुआ है। इंडिया के अंदर क्या है कि यहाँ पर एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन है, यहाँ पर बच्चे को आके एफएमजी टेस्ट क्लियर करना पड़ता है, नीट पीजी होता है, नीट एमबीबीएस के लिए होता है, इस टाइप का सेंट्रलाइज एग्ज़ाम है, तो आपको उसका लाइसेंस मिल जाता है। आ, अगर आप ये टेस्ट क्लियर कर लेते हैं जिसको हम एफएमजी कहते हैं, अगर आपने फ़ॉरेन से की हुई है उसको यहाँ इंडिया में आके नेक्स्ट एग्ज़ाम या एमसीआई एग्ज़ाम देना पड़ता है, तो उसको सेंट्रलाइज लाइसेंस मिल जाता है फिर प्रैक्टिस करने के लिए। तो जहाँ पर आपने प्रैक्टिस करनी है, जैसे Punjab है आ, मेडिकल जो कमीशन Punjab में, वो बच्चा अपना स्टेट के भी अपने मेडिकल कमीशन है वहाँ पे अपनी रजिस्ट्रेशन करा के स्टार्ट कर लेता है। हमारा सेंट्रलाइज सिस्टम है। तो यहाँ के हर एक स्टेट का अपना अपना सिस्टम है। तो अभी सबसे पहले आता है कि जब आप वो टेस्ट क्लियर कर लेते हैं, टेस्ट क्लियर सॉरी ये अपना लैंग्वेज कर लेते हैं, तो लैंग्वेज करने के बाद आपको जो ये एग्ज़ाम है FSP, ये एग्ज़ाम के लिए डेट लेकर जो भी स्टेट में आपने जाकर प्रैक्टिस करनी है as a doctor, selection of state is very important, क्योंकि आपको फिर पता चल जाएगा कि कहाँ पर आपको अच्छे वेजेस मिल सकते हैं, कहाँ पर आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। That is very important. जब आप हमसे कॉन्टैक्ट करेंगे तो मैं वो भी आपको बताऊंगा कि इसमें क्या बेनिफिट है जहाँ पर आपने जाकर प्रैक्टिस करनी है एज ए डॉक्टर। तो अभी जाने के बाद फिर FSP एग्ज़ाम देना पड़ता है। उसके अंदर क्या है उसको हम मैं फिर बता दूं, उसको मेडिकल जर्मन टेस्ट कहते हैं। उस टेस्ट के अंदर क्या आता है, पहले communication with the patient, general एक कम्युनिकेशन होगी पेशेंट, उसके अंदर कोई भी मेडिकल टर्मोलॉजी नहीं पूछी जाती, सिर्फ आप कैसे जर्मन लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर पाते हैं पेशेंट से, वन स्टेज है। दूसरी स्टेज के अंदर आपको आ, उसकी मेडिकल टर्मोलॉजी के बारे में पूछा जाता है। तो ये दो चीज़ें हैं, अगर आप ये क्लियर कर लेते हैं, करने के बाद फिर आपको temporary license प्रोवाइड कर देती हैं वहाँ की गवर्नमेंट, और आपका मीटर स्टार्ट हो जाता है उसी दिन से एज ए डॉक्टर जैसा ही, तो आपको वेजेस मिलनी स्टार्ट हो जाती हैं। तो वहाँ की जो मिनिमम वेजेस हैं ये लेकर चलिए आज की डेट में 3500 यूरो से लेकर अप्रोक्स 9000 यूरो की है पर मंथ की। 3500 यूरो आप दे लेकर चलिए तीन लाख रुपया मिनिमम मैंने ये बताया है। डिपेंड है जितनी आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी, पहले साल जो फ्रेशर है उसकी इतनी है, दो साल के बाद अगर आपका एक्सपीरियंस है, तीन साल के बाद ऐसे उसके स्लैब्स बने रहते हैं, उनके तीन स्लैब्स है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, तो 9000 यूरो तक की आपको वहाँ पर पर मंथ की सैलरी अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स में मिल जाती है। अभी क्वेश्चन क्या आता है, सर हमने जो FSP एग्ज़ाम दिया है कि क्या ये FSP exam another state में एक्सेप्टेबल है, क्योंकि आपने बताया 16 स्टेट हैं। 100% अगर आपने वन टाइम अपना FSP क्लियर कर लिया है तो वो FSP एग्ज़ाम सारी की सारी स्टेट में एक्सेप्टेबल है, आपको ये temporary license दो साल का मिल जाता है। तो उसके बाद आपको अपना KP course क्लियर करना पड़ता है। KP इसका मतलब है knowledge test for permanent license. ये नॉलेज टेस्ट है, नॉलेज टेस्ट आप जब दे देते हैं तो आपको फिर permanent license वहाँ की गवर्नमेंट प्रोवाइड कर देती है। तो फिर आप कहीं पर भी आप जहाँ से भी आपको जॉब मिलती है, जॉब मिलने के बाद फिर आप अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हैं। इन टेस्ट में बैठने के लिए आपके पास वहाँ का जॉब ऑफ़र होना, कंडीशनल जॉब ऑफ़र होना किसी भी हॉस्पिटल का मैंडेटरी है। ये नहीं है कि कोई भी जाके इस एग्ज़ाम में बैठ जाए जाएगा। जिस स्टेट का आपके पास जॉब ऑफ़र है तो उसी स्टेट में ही आप ये इन एग्ज़ाम्स में बैठ सकते हैं। अभी आगे क्या क्वेश्चन आता है कि सर वहाँ पे हम पीजी कैसे करें, वहाँ पे एम एम एस और एम डी। वहाँ पर एम एस और एम डी में भी बारह तेरह ब्रांचेज हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप की। उसका ड्यूरेशन पाँच साल से लेकर छः साल का है। अभी क्वेश्चन आता है कि सर जो पाँच साल से लेकर छः साल का ड्यूरेशन है कि क्या उसके दौरान वो पेड है या अनपेड है, कि बच्चे को उसके पैसे देने पड़ते हैं अगर हमने पीजी करनी है। तो जैसे इंडिया के अंदर जब आप पीजी एमएस एमडी करते हैं तो आपको यहाँ से स्टाइपेंड मिलता है या सैलरी टाइप का, किसी को डेढ़ लाख मिलता है, किसी को दो लाख मिलता है। इसी तरीके में आपका मीटर फर्स्ट डे से ही स्टार्ट हो जाता है जब ये आप इतने साल का जो ड्यूरेशन का ये प्रोग्राम करते हैं एम एम एस या एम डी। तो हमारे पास सारी की सारी ब्रांचेज़ हैं, मैं बता दूंगा कि कौन कौन सी ब्रांचेज़ में आप इंटरेस्टेड हैं, तो वो मैं ब्रांचेज़ बता सकता हूँ कि उसमें ये ये क्राइटेरिया है। तो अगर आपने जर्मन के अंदर अपना कैरियर बनाना है, एज ए doctor practice करना चाहते हैं, तो Crown Immigration आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकती है। लेकिन मुझे सीरियस डॉक्टर चाहिए जिनके पास ये सारे पैरामीटर्स हैं, जिनके पास जहाँ का प्रॉपर लाइसेंस है किसी भी कंट्री का, किसी भी वर्ल्ड की हर एक कंट्री के जो भी डॉक्टर की डिग्री वाले हैं, they are accepting everyone, but उनको ये हर्डल्स क्लियर करनी पड़ेगी। आपके पास डिग्री होनी चाहिए, इंटर्नशिप होनी चाहिए, आपके पास अपनी रिस्पेक्टिव कंट्री का लाइसेंस होना चाहिए, तो तब आप इन एग्ज़ाम्स में बैठ जाते हैं। अभी क्वेश्चन और क्या इंटरेस्टिंग आता है, बच्चे ये कहते हैं कि सर इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए चाहे FSP है चाहे आपका KP है, तो कितनी अटैम्प्ट्स मिलती हैं? इसमें अनलिमिटेड अटैम्प्ट्स हैं, विदाउट एनी प्रॉब्लम आप इनको क्लियर कर सकते हैं। लेकिन जब एक बारी नहीं होता तो उसके बाद आपको दो महीने की बाद डेट मिलती है, क्योंकि डेट भी लेनी बड़ी मुश्किल होती है, तो वो आप इनको दे सकते हैं। अभी और क्वेश्चन क्या आता है, सर अभी ये बताइए कि यहाँ से बच्चा वीज़ा लेकर चला गया डॉक्टर, अभी वहाँ जाने के बाद अभी उसका एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ तो वीज़ा तीन महीने का है या उसको छः महीने का दे दिया, वो वीज़ा फिर कैसे एक्सटेंड हो पाएगा, डॉक्टर तो बना नहीं है वो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये सिस्टम क्या है कि अगर आपको डेट मिल जाती है, चाहे वो FSP एग्ज़ाम की चाहे KP एग्ज़ाम की, तो वो ऑटोमेटिकली आपका वीज़ा एक्सटेंड होता रहता है, क्योंकि आपको इमिग्रेशन में बताना पड़ता है कि मेरा अभी इस डेट को टेस्ट है, तो इमिग्रेशन ऑटोमेटिकली आपके जो वीज़ा को वो एक्सटेंड कर देगी। तो आने वाली मेरी जो वीडियो है वो नर्सेज से रिलेटेड रहेगी, क्योंकि नर्सेज की भी काफ़ी डिमांड है जर्मन के अंदर, क्योंकि वहाँ की कुछ प्लेसमेंट एजेंसी ऐसी है जो कि नर्सेज को फ्री में प्लेस करती हैं हॉस्पिटल्स के अंदर, अगर आप पूरे के पूरे पैरामीटर्स उनके फुलफिल करते हैं। तो जर्मन से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, चाहे आपने वहाँ पर हायर स्टडीज़ के जनरल स्टडीज़ में भी जाना है, इंजीनियरिंग में, मैनेजमेंट में, हॉस्पिटैलिटी में, ह्यूमैनिटीज़ में, बिजनेस में, we have a lot of options. Medical profession में कोई भी आप वहाँ पर करना चाहते हैं, नर्सिंग में अगर आप वहाँ पर अपनी डिग्री करना चाहते हैं, फिजियोथेरेपिस्ट में करना चाहते हैं, डेंटिस्ट्री में कुछ करना चाहते हैं, तो Crown Immigration आपको वहाँ पर प्रॉपर हेल्प कर सकती है। हम कभी भी किसी भी अच्छे प्रोफेशन वाले को या किसी भी लोगों को कभी भी झूठ बोल के कहीं नहीं भेजते, फैक्ट बताकर भेजते हैं कि ये ये हर्डल्स आपको आएंगी तो आपको फेस खुद करनी पड़ेगी। तो अगर आप जर्मन की किसी भी टाइप की क्वेरीज है, आपकी किसी भी प्रॉब्लम से सफ़र हैं, तो आप इमीडिएटली Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। Crown Immigration इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगातार अपने चैनल के ऊपर डेली डालती रहती है। अगर आप डेली की हमारी इस टाइप की वीडियो देखना चाहते हो, मेरे चैनल को इमीडिएटली सब्सक्राइब, साथ में लगे बेल आइकन को जरूर पुश करें। अगर आपको जो मेरी वीडियो चैनल को लाइक एंड शेयर करना हो। Thank you.